हलो एवरिवान स्वागत आप सभी का इंग्लिश क्लास में मैं हूँ भुमिका चौहान और आज की हमारी क्लास होने वाली है डारेक्ट से इंडारेक्ट स्पीच में चेंज करने के लिए सभी रूज जो है वो एक साथ आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे इससे पहले कि हम आगी बढ़े आप इंग्लिश चैनल को आज ही सब्सक्राइब जरूर करें यहां पर वो क्याबलरी स्पोकन और ग्रामर का सारा कंटेंट आपको बिल्कुल फ्री मिल रहा है यह जो वीडियो अभी आपको मिल रही है यह सभी वीडियो जो है वो क्विक रिविजिन के कॉइट गण करें में आपको कह सारी रूज आज की इस वीडियो में बताने वाली हुँ कोई भी conjunction जो है वो use नहीं होता है कब interrogative sentence में जब यहाँ पर कोई भी question word दिया होगा for example what where when अगर ऐसा कोई question word आपको दिया हुआ है तो आप वहाँ पर कोई भी conjunction use नहीं करेंगे क्योंकि वो अपने आप में एक joining clause की तरह काम करेगा for example where do you live ask the boy अब कहां रहते हैं लड़के ने पूछा the boy inquired अब उसने inquiry की right where I lived तो where का where यहाँ पर रहा है यह अपने आप यहाँ पर एक clause की तरह काम कर रहा है अब अगर एक direct speech में जो sentence है वो start होता है किसी भी auxiliary verb या helping verb से right for example यहाँ पर जैसे यह विल से शुरू हो रहा है will you come for the party तो आप हमेशा यहाँ पर क्या करेंगे weather और if का use करेंगे joining clause की जगा so if और weather का मतलब की as joining clause यहाँ पर if और weather का इस्तिमाल किया जाएगा जैसे she asked whether we would come for the party clear हो गई यह बात तो यहाँ पर अगर कोई भी auxiliary verb या helping verb से स्टार्ट हो रहा है तो वहाँ पर आप weather और if का use करेंगे next she is reporting verbs अगर said और said to है तो वो change होंगी ध्यान रखेगा interrogative sentence के अंदर वो change होंगी inquired asked और demanded में for example यहाँ पर भी asked में change हुई थी यहाँ पर भी he said to me what are you wearing अब what आ रहा है यहाँ पर मैंने अभी आपको एक rule बताया यहाँ पर अगर watch आ रहा है तो वो ऐसा का ऐसा रहेगा यह joining clause की तरह काम करेगा said to जो है वो change हो जाएगा ask में right आप ध्यान रखेगा inquired ask or demanded में change होता है next direct से indirect बनाते समय हम models जो है वो कैसे change करेंगे बहुत simple है can जो है वो could में change होगा में जो है वो might में must जो है वो had to बन जाएगा या would have to clear हो गई यह बात could would should might or ought to could would should might or ought to यह change नहीं होते हैं जैसे की she said I should clean the house should जो है वो should रहेगा she said that she should clean the house should जो है वो यहाँ पर should ही रहा आप यह सभी चीज़े note कर लिजेगा complete rules एक वीडियो के अंदर आपको मिल रहे हैं आगे बढ़ जाते हैं pronoun कैसे change होंगे आप सभी को पता है यहाँ पर देखिए यह वाला जो है यह हमारा pronoun है sun rule के बारे में आपने जरूर सुना होगा one two three अगर हमारा जो pronoun है वो first person है तो वो subject के according change होगा जैसे यहाँ पर I first person था यह subject she के according change होगा reporting verb के subject के according तो यहाँ पर यह शी आ गया अगर pronoun second person है वो object के according change होगा अगर pronoun third person है उसमें कोई भी बदलाव नहीं होगा sun rule सबसे ज्यादा important है आगे बढ़ जाते हैं direct speech to indirect speech conversion request command और wish कोई भी request है कोई भी command है कोई भी wish है आप उन्हें कैसे change करेंगे आप जब उसको indirect में convert करेंगे आप use करेंगे requested ordered suggested and advised क्लियर हो गया request है अगर तो आप requested यूज करेंगे order है आप ordered यूज करेंगे suggestion आप suggested लिखेंगे negative अगर sentence दिया हुआ है तो आप फॉर्बेड या फॉर्बेड का यूज करेंगे इसलिए जो imperative mood है वो change हो जाता है और infinitive infinitive जो है वो बन जाता है indirect में ठीक है for example यहाँ पर she said to her please complete it आपने देखा यहाँ प्लीज लिखा हुआ है तो यहाँ पर request आ गया she requested her to complete it तो आपने देखा यहाँ पर क्या हुआ infinitive में change हो गया to complete to infinitive में यहाँ पर change हो गया please और kindly अगर use किया गया है आप उनको replace कर देंगे आप उन्हें हटा देंगे remove कर देंगे next exclamatory sentence जो की grief sorrow happiness या upload दर्शाते हैं interjections जो है वो remove होते है जैसे कि alas hooray wow यह आप हटा देंगे जैसे she said alas I am undone right so आप change करेंगे जब आप क्या करेंगे alas जो है उसे हटा देंगे she exclaimed sadly she exclaimed sadly यह हुए अब हम finally बताएंगे time के according क्या बदलाव होता है change of time now then में बदल जाता है here there में बदलता है ago before me today that day or the same day में tomorrow the next day में this that में yesterday the day before में these those में hither तिदर में come go में hence thence में next week following week में यह थे कुछ rules अब आपको ध्यान हमेशा कुछ चीजों का रखना होगा जैसे कि sun rule हो गया हम को मास को हटा देते हैं और that का इस्तिमाल करते हैं conjunction का उसको जोडने के लिए right तो यह कुछ rules थे जो मैंने आपको बताए direct indirect के इन सभी को अगर आप follow करेंगे आप easily कोई भी question जो है वो कर लेंगे मैं आशा करती हूँ आज का यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें बबाई टेक केर